Anganwadi में धूम।
नमस्ते। हम सप्ताह के तीन दिन आँगनवाड़ी में छोटे समूह में बच्चों के साथ गतिविधियाँ करेंगे। सोमवार, बुधवार और शुक्रवार प्रतिदिन 45 मिनट की गतिविधियाँ होंगी, जिसमें हाजिरी, पुनरावृत्ति, बाल गीत एवं कहानी, अंक एवं अक्षर वाचन और गृह कार्य होगा। अब हम बच्चों के साथ सप्ताह में तीन दिन कौन कौन सी गतिविधियाँ करने वाले हैं, उसके बारे में जानेंगे। आइए जानते हैं सोमवार को की जाने वाली गतिविधियों के बारे में। हाजिरी। बच्चों का नाम पुकारा जाने पर अपनी जगह पर खड़े होकर नमस्ते टीचर बोलने के लिए सूचना दें। अब बच्चों को दिन रात गतिविधि करवाएँ, जैसे बच्चे अपने दोनों हाथों को सामने रखें। टीचर बोलेगी दिन, तब बच्चों को हथेली ऊपर, रात बोलने पर नीचे की तरफ पलट देना है। टीचर बोलना शुरू करेगी दिन रात दिन रात रात दिन। जैसे बच्चों ने गलत कर दिया वह खेल से बाहर होगा। इसके बाद शुक्रवार को हमने कौन सी गतिविधि की थी उसके बारे में बच्चों को पूछें और चर्चा करें। इसके बाद बोर्ड पर कुछ सब्जियों के चित्र व कार्ड सामने रखें। चित्र के नाम पूछें। अब कुछ सवाल पूछें। लाल रंग की सब्जी का नाम बताओ। कौन सी सब्जी ज़मीन के अंदर उगती है? हरे रंग की सब्जी कौन सी है? कौन कौन सी सब्जी का सलाद बनता है? चटनी, सॉस, अचार कौन सी सब्जी से बनता है आदि। अब अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो बाल गीत करवाएं। अब बच्चों को स्टापू खेल करवाएं। इसके बाद बच्चों को कुछ शब्द दें। शब्द का प्रयोग करके वाक्य के लिए बनाने के लिए कहें। ज़रूरत पड़ने पर बच्चों की मदद करें। अंत में बच्चों को कॉपी पर टेढ़ी लाइनें बनाकर लाने का तथा अगली बार अलग-अलग वेशभूषा पहनकर आने का गृह कार्य दें। बुधवार को की जाने वाली गतिविधियाँ।
हाजिरी। बच्चों को अपनी बारी आने पर अपनी जगह पर खड़े होकर नमस्ते टीचर बोलने के लिए सूचना दें। अब बच्चों को भारत माता की जय कहते हुए कदम ताल करवाएँ। इसके बाद आज हम आखिरी गतिविधि क्या करने वाले हैं उसके बारे में बच्चों को बताएँ। अब बच्चों को झंडे में रंग भरवाएँ। इसके बाद बच्चों को नन्हा मुन्ना राही हूँ गीत करवाएँ। इसके बाद वेशभूषा कार्यक्रम शुरू करें। शुक्रवार को की जाने वाली गतिविधियाँ। हाजिरी। बच्चों को अपनी बारी आने पर अपनी जगह पर खड़े होकर गुड मॉर्निंग मैम बोलने के लिए सूचना दें। इसके बाद बच्चों को नाम बताने के लिए कहें, जैसे अपनी बाईं तरफ बैठे साथी का नाम, खुद का नाम और दाईं तरफ बैठे साथी का नाम बताने के लिए कहें। अब बुधवार को हमने कौन सी गतिविधि की थी उसके बारे में बच्चों से पूछें और चर्चा करें। इसके बाद बच्चों को शब्द ध्यान से सुनने के लिए कहें, जैसे टीचर बोलेगी हाथी, चूहा, बकरी, इन जानवरों में से छोटा कौन है, सबसे बड़ा कौन है, पूछें। ऐसे ही और उदाहरण लें। अब बच्चों को सड़क पार जब जाना हो बाल गीत करवाएँ। इसके बाद बच्चों को पेपर फोल्ड करके मनपसंद वस्तु बनाने के लिए कहें। अब बच्चों को बोर्ड पर लिखे गए अक्षर से शुरू होने वाले शब्द बोलने के लिए कहें। ज़रूरत पड़ने पर बच्चों की मदद करें। अंत में बच्चों को प्लास्टिक की खाली बोतल लेकर आने का गृह कार्य दें।
बच्चों के साथ गतिविधि के अनुभव हमारे साथ अवश्य साझा करें। धन्यवाद।